चलो मित्रों नमस्कार, मैं फिर से हाजिर हूं आप, आप आज आप सबके लिए लेकर के विलोम शब्द। विलोम शब्द जैसा कि आप सब जानते हैं परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, तो इसलिए और इसमें अधिक अधिकांशतः आप देखेंगे कि जो परीक्षार्थी होते हैं, जो भी एस्पायरेंट होते हैं, उनका गलत ही हो जाता है क्योंकि उस पर वो अधिक मेहनत नहीं किए रहते। परंतु यदि हम Practice Set अधिक से अधिक कर लें या परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को कर लें तो आप देखेंगे कि ऐसे प्रश्न जो होते हैं ये रिपीट होते हैं, और अगर रिपीट होंगे तो आप लोग उनको आराम से कर पाएंगे। तो आइए आज का प्रश्न शुरू करेंगे हम लोग। देखिए इसमें मैंने कुल एक सौ अड़सठ क्वेश्चन इकट्ठा किए हुए हैं, तो मैं एक वीडियो में अस्सी क्वेश्चन कराऊंगा और अगले वीडियो में जो होगा उसमें अट्ठासी क्वेश्चन करा दूंगा। तो दो वीडियो इसकी हम आपके लिए पेश करेंगे, ठीक है। तो दो वीडियो आपको इसकी हम देंगे, तो दो वीडियो में आपका एक सौ अड़सठ क्वेश्चन हो जाएगा। उसके बाद हम कुछ और समानार्थी या तद्भव तत्सम ऐसे शब्दों को लेकर चलेंगे। मेरा ये अपना अप्रोच रहेगा कि जो प्रश्न हमसे गलत अक्सर हो जाते हैं उनको पहले सही करना, ताकि इनको आप दो बार, तीन बार, चार बार जब देखोगे तो आपके ये जहन में आ जाएगा एकदम। बहुत बड़ी बड़ी वीडियोज नहीं होती हैं, थोड़ी एक घंटे तक पढ़ाऊंगा आपको, एक घंटे चालीस मिनट पैंतालीस मिनट जितना भी मुझसे हो पाएगा मैं उतना आप सबको कराऊंगा। उसके बाद फिर आगे अगले वाले Practice Set में अगले दिन करा दिया करूंगा, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने जो किया है वो केवल वर्ण और वर्णमाला किया है। क्या किया है? वर्ण और वर्णमाला किया है, वर्ण और वर्णमाला। इस पर आपको मैंने क्वेश्चन कराए हैं, एक सौ बारह क्वेश्चन मैंने करा दिया था। और याद रहे कि मुझे आशा है कि शायद आप लोगों को इसमें बहुत अच्छा लगा होगा और बहुत लोग, बहुत बच्चे देखें भी, बहुत अच्छा आप लोगों ने प्यार दिया हमें। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग ऐसे ही पर डे लगे रहें, दोपहर में लगे रहिए, सब लोग देखते रहिए और एकदम बेहतरीन मटेरियल दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने पिछले वाले Practice Set में देखा कि उसमें मैंने जो बताया कि इसमें पूछा गया, इसमें पूछा गया, आप सबको लगता होगा कि नहीं पता नहीं पूछा गया था कि नहीं पूछा गया, तो, तो मैं इन इस वाले Practice Set में कब पूछा गया है ये भी उसमें लिखा हुआ आप सबके लिए सेट किया गया है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं आज की Practice Set. सब लोग एकदम ध्यान से लगे रहिए। देखिए मेरा एक आप सबसे विनम्र निवेदन है कि लिंक को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दिया करिए। जब अधिक से अधिक लोग जुड़ेंगे तो बहुत ही अधिक कंपटीशन होगा, बहुत अच्छा मजा आएगा। जब कम लोग रहते हैं तो आपको अपना ही सब कुछ बेहतरीन लगता है, कूप मंडूक वाली बात होती है। पहले तो पूरा दायरा एक क्रिएट करो, एक बहुत बड़े जनसंख्या को जोड़ो। अगर बहुत बड़ी जनसंख्या जुड़ेगी तब समझ में आएगा कि वाकई में आप क्या हैं और जो अन्य लोग जुड़ते हैं वो क्या हैं। जैसे देखिए कुछ बच्चे हैं बहुत ही बेहतरीन कर रहे थे, कल वाले में भी किए, पिछले दिन वाले में भी किए, तो जब से शुरू हुई है तब से वो बढ़िया कर रहे हैं। तो आप सब अधिक से अधिक लोगों को जोड़ोगे तो हमें लगता है बेहतरीन होगा, ये मेरा ऐसा मानना है, ठीक है। आइए शुरू करते हैं आज के लेक्चर, आज की Practice Set.
देखिए क्वेश्चन क्या लिखा गया है, पढ़ लीजिए। आचार का विलोम शब्द है। देख लीजिए आपके सामने लिखा गया है MP PCS, MP PSC forest exam 2016 में यह क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक, अब आप बताइए आचार का विलोम क्या होगा। विलोम का मतलब पहले आप जान लीजिए, विलोम कह दें, विपरीतार्थक कह दें तो उससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। विलोम का मतलब भी होता है उल्टा या विपरीत, और विपरीत का मतलब भी होता है उल्टा या विपरीत। तो इसी को हम लोग विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं, विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। ठीक है, तो आचार का विपरीतार्थक शब्द आपसे पूछ रहा है। आचार का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? अनाचार। क्या होगा भैया? अनाचार होगा। आंसर आप लोग जल्दी जल्दी करते रहिए। आचार का क्या होगा? अनाचार। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो क्या है? हर्ष का सही विलोम क्या होगा? हर्ष का सही विलोम क्या होगा? जल्दी से बताइए, हर्ष का क्या होगा? आंसर आंसर जल्दी दीजिए। उत्तराखंड लेक्चरर 2015 में पूछा गया है क्वेश्चन। तो हर्ष का होगा विषाद, हर्ष का होगा विषाद। ठीक है, आगे question number three, question number three में लिखा गया है प्रसारण का विलोम शब्द है। प्रसारण का विलोम शब्द है। प्रसारण का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से बताइए भैया। देख लीजिए यूपी लोअर एग्जामिनेशन में पूछा गया, लोअर सबऑर्डिनेट में, लोअर पीसीएस में पूछा गया, जल्दी से करिए, बताइए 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 सब लोग जल्दी जल्दी। प्रसारण का होगा आंकुचन, प्रसारण का क्या होगा? आंकुचन। ठीक है, तीसरा का क्या होगा? सी, आंकुचन। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में लिखा गया है निम्नलिखित में से राजा का विलोम नहीं है। याद रखिए प्रश्न में मस्त पूछा, विलोम नहीं है, राजा का विलोम नहीं है। तो राजा का उल्टा रानी भी होता है, राजा का उल्टा रंक भी होता है, राजा का उल्टा प्रजा भी होता है, लेकिन राजा का उल्टा सेना नहीं होता। तो विकल्प आपका सही होगा कौन सा? सी वाला। विकल्प कौन सा सही होगा? सी वाला। चलिए अगले प्रश्न पर, अगला प्रश्न देखिए, यूपी पीसीएस में भी पूछा गया, यूपी टेट में भी पूछा गया, रिपीट हो गया कि नहीं क्वेश्चन? ग्यारह में टेट में पूछा गया था, वही क्वेश्चन सेम 2013 में पूछ लिया पीसीएस में। उन्मूलन का विलोम होगा, उन्मूलन का विलोम क्या है? उन्मूलन का विलोम शब्द क्या है? जल्दी बताइए भैया, उन्मूलन का विलोम शब्द क्या है? उन्मूलन का विलोम शब्द क्या है? जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। उन्मूलन का मतलब होता है उखाड़ देना, रोपण का मतलब होता है लगाना। तो यहाँ पे उन्मूलन का क्या होगा? रोपण होगा। उन्मूलन का क्या होगा? रोपण होगा। ठीक भैया, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहा गया है।
देखिए क्या कहा गया भैया, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कहा गया है, उन्मीलन का विलोम क्या है? उन्मीलन का विलोम क्या है? देखिए UP R O R O special परीक्षा 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। उन्मीलन का क्या अर्थ है? उन्मीलन का विलोम क्या है? जल्दी बताइए। तो उन्मीलन का विलोम क्या होता है? बहुत बच्चे जल्दी जल्दी आंसर करो बेटा, जल्दी जल्दी, एकदम रेडी रखा करो। अगर आपको आ रहा है तो रेडी रखा करो, गलत होगा तो हम बताएंगे तो आपका कौन आपका सुधर जाएगा, नहीं होगा अगर सही होगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ये बात आप हमेशा याद रखना, ठीक है। उन्मीलन का विलोम शब्द क्या होगा? तो उन्मीलन का होगा निमीलन, उन्मीलन का होगा निमीलन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, अधिकृत शब्द का विलोम क्या है? अधिकृत शब्द का विलोम क्या है? अनाधिकृत, अनधिकृत, अनाधिकारिक या प्राधिकृत। देखिए UP UP R O R O special 2010 में पूछा गया है। तो इसका क्या होगा? अधिकृत का होगा, अधिकृत का होगा अनधिकृत, अधिकृत का होगा अनधिकृत, अधिकृत का क्या होता है? अनधिकृत होता है, ठीक है। अनाधिकृत मत लगाइएगा, बहुत बच्चे अनाधिकृत लगा के आते हैं, गलत होता है। अनाधिकृत बिल्कुल गलत है, आपको क्या लगाना चाहिए? बी वाला, अनधिकृत, ठीक है। प्रश्न संख्या आठ में आइए जी। प्रश्न संख्या आठ कह रहा है, प्रश्न संख्या आठ क्या कह रहा है जरा देखते हैं। अनुलोम शब्द का विलोम है, अनुलोम शब्द का विलोम है, बोलिए जल्दी से। जब मैं कहूं प्रश्न पढ़ूं उसके बाद तुरंत आपका आंसर आ जाना चाहिए। अनुलोम शब्द का विलोम है, क्या है? सुलोम, प्रतिलोम, अनुलोम या अवलोम? तो ये तो अवलोम बिल्कुल नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। अनुलोम है तो इसका उल्टा आप बाबा रामदेव का योगा करते होंगे, अनुलोम प्रतिलोम अनुलोम विलोम। तो विलोम अगर रहा होता तो कुछ सोचते, लेकिन यहां पर विलोम नहीं है तो क्या होगा? प्रतिलोम। क्या होगा? प्रतिलोम होगा, ठीक है। बाबा रामदेव भी बहुत सहायक हैं आपकी पढ़ाई में, करने से होता है। साधु, साधु का विलोम शब्द है, साधु का विलोम शब्द है, बताइए जल्दी जल्दी बताओ भाई। साधु, साधु मतलब सज्जन, ठीक है। साधु का क्या होगा? असाधु होगा। साधु का होता है असाधु। देखिए ये भी पूछा गया है प्रश्न, नौवां प्रश्न का डी सही होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? ये सब बात आप याद रखिएगा। जो प्रश्न में कहता है उसे आप विशेष तौर पर ध्यान रखिए। युग्म त्रुटिपूर्ण है, आपसे कह रहा है त्रुटिपूर्ण है, त्रुटिपूर्ण मतलब जिसमें गलती हो, तो अपेक्षा का उपेक्षा बिल्कुल सही है, ये नहीं होगा। अग्रज बड़ा अनुज छोटा, ये भी नहीं होगा। आदान का प्रदान, ये भी नहीं होगा। उन्नत का अवगत, ये बात बिल्कुल गलत है। यही वाले सही जोड़ा नहीं है, विलोम का ये सही जोड़ा नहीं है, तो आपका विकल्प सही होगा सी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगले क्वेश्चन में लिखा गया है विग्रह का विलोम है। देखिए विग्रह का तो समास होना चाहिए, परंतु इसमें समास नहीं है, तो विग्रह का क्या हो जाएगा आपका? संधि हो जाएगा, संधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संधि हो जाएगा। अगला एकदम बेहतरीन बेहतरीन प्रश्न दे रहा हूं, एक नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं एकदम, देखिए, और आपको सब पूछा गया प्रश्न करा रहा हूं, ये नहीं मनमानी ये सब कुछ भी। अनुरक्ति का विलोम क्या होगा? अनुरक्ति का विलोम क्या होगा? बारहवां क्वेश्चन, अनुरक्ति का विलोम क्या होगा? विराम नाजीना, तिरोभाव बिल्कुल नहीं, संसक्ति बिल्कुल नहीं, विरक्ति होगा, एकदम सही है। तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा गया है, संकीर्ण का विलोम है। संकीर्ण का विलोम क्या है? जल्दी से बताइए, संकीर्ण का विलोम क्या होगा? संकीर्ण का विलोम क्या होगा? संकीर्ण का विलोम होगा विस्तीर्ण। संकीर्ण का विलोम क्या होगा? विस्तीर्ण होगा। संकीर्ण का विस्तीर्ण होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहे हैं अभिज्ञ का विलोम है। चौदह में कहा गया अभिज्ञ का विलोम है, बताइए जल्दी, अभिज्ञ का विलोम है। अभिज्ञ का विलोम होता है अज्ञ, अभिज्ञ का विलोम है अज्ञ, ठीक है। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या लिखा गया क्वेश्चन नंबर पंद्रह में? अथ का विलोम है। आप लोग देखते होंगे महाभारत आ रहा है इस समय, उसमें से भी अगर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, अथ का विलोम आप तुरंत बता सकते हैं। बताइए जल्दी से, आता है ना? अथ श्री महाभारत कथा, अथ श्री, आता है कि नहीं भैया? तो अथ का क्या होगा? अथ का शुरुआत, इति का होता है समाप्त, तो अथ का क्या होगा? पंद्रह के बाद पंद्रह का क्या सही होगा आपका? सी, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन है? गलत विलोम शब्द युग्म कौन है? तो देखिए प्रवेश का नवेश, अब क्या बताएं हम आपको, आगे बढ़ने का मन नहीं कर रहा, यही गलत है। प्रवेश का, प्रवेश का निकास होना चाहिए था, गलत हो गया। मूक का वाचाल, मूक मतलब गूंगा, तो मूक का वाचाल सही है, भूत का भविष्य सही है, पुरस्कार का तिरस्कार सही है, लेकिन यही वाला गलत युग्म है। ठीक है, आइए सर सत्रह नंबर क्वेश्चन में, सत्रह नंबर क्वेश्चन में कहा गया मूक का विलोम क्या है? अभी बताया तो मूक का विलोम तो आप खुद ही जान गए। अब अभी आप देखे थे पिछले क्वेश्चन में था मूक का विलोम क्या होगा, वाचाल। मूक का विलोम क्या होगा, वाचाल। सत्रह नंबर क्वेश्चन के बाद अट्ठारह नंबर में आइए आप, नैसर्गिक शब्द का विलोम क्या है? नैसर्गिक शब्द का विलोम क्या है? जल्दी से बताइए सर, नैसर्गिक शब्द का विलोम क्या है? नैसर्गिक, जल्दी से बताइएगा, नैसर्गिक शब्द का विलोम क्या है? नैसर्गिक का होता है कृत्रिम। तो ये जो आपका कोरोना वायरस फैला है उसे जापान के एक प्रोफेसर हैं जिन्हें नोबेल का पुरस्कार दिया गया है, उन्होंने कहा कि ये वायरस जो है वो नैसर्गिक नहीं है, ये वायरस नैसर्गिक नहीं है बल्कि ये वायरस कैसा है, कृत्रिम वायरस है, इसे बनाया गया है। नहीं तो अगर ये ठंडे प्रदेश का वायरस है तो गर्म में जाकर के दम तोड़ देना चाहिए, लेकिन ये गर्म में भी प्रभावकारी है। इसका मतलब ये वायरस क्या किया गया है, बनाया गया है। कौन बनाया है? चाइना वाले बनाए होंगे, और कौन बनाएगा, इतना खाली कौन बैठा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा गया है निषिद्ध शब्द का विलोम क्या है? निषिद्ध शब्द का विलोम क्या है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का निषिद्ध शब्द का विलोम क्या है? तो निषिद्ध का विलोम होता है भैया विहित, विहित। क्या होता है? विहित। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस कह रहे हैं आचार का विलोम शब्द है। आचार का विलोम शब्द है अनाचार, अनाचार, अत्याचार, विचार। पहला क्वेश्चन ही कराया हूं, बताने की कोई आवश्यकता नहीं, आप मारेंगे बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, स्वाधीन का विलोम है। तो स्वाधीन का विलोम क्या है? आप लोग सुने होंगे पराधीन सपने सुख नाही, तो पराधीन होगा। स्वाधीन का क्या होगा? पराधीन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर बाईस, अर्जन शब्द का विलोम क्या है? अर्जन, बाईस नंबर क्वेश्चन में अर्जन शब्द का विलोम क्या है? जल्दी से बता दीजिए, मजा आ जाएगा। अर्जन मतलब होता है कमाना, अर्जन मतलब होता है कमाना, और कमाना का उल्टा खर्चा करना। तो खर्चा करना की अंग्रेजी अर्जित तो होगी नहीं, अमृत तो होगा नहीं, अनर्थ होगा नहीं, तो बचा क्या? व्ययन।
ठीक, चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन, आवेशित शब्द का विलोम है। आवेशित शब्द का विलोम है क्या है, जरा बताइए। आवेशित शब्द का विलोम है। आवेशित, मोबाइल आवेशित करते हैं कि नहीं आप लोग? तो आवेशित रहता है, कुछ देर बाद जब आप हमारी वीडियो देखते रहते हैं तो कुछ देर बाद धीरे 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 इसका आवेश खत्म हो जाता है, तो ये अनावेशित हो जाता है। क्या हो जाता है? अनावेशित। चार्ज हो भैया, चार्ज करते हैं ना मोबाइल यार, अंग्रेजी का बहुत माहौल है इस समय लाला, क्या करेंगे। इनमें से अश्लील शब्द का विलोम है। अश्लील शब्द का विलोम क्या है बताइए। अश्लील का ये सबको आना चाहिए। अश्लील मतलब क्या होता है? गंदी गंदी, अश्लील हरकत करना, गंदी हरकत करना, अश्लील बात बोलना, गंदी गंदी बात बोलना, है ना, गाली वाली देना, ये सब क्या है? अश्लील बातें हैं। लेकिन चौबीस वाले में अगर आप बताएंगे तो अश्लील शब्द का विलोम क्या होगा? अश्लील शब्द का विलोम क्या होगा? तो अश्लील शब्द का विलोम क्या होता है जल्दी से बता दीजिए, मुझे मजा आ जाएगा। अश्लील शब्द का विलोम क्या होता है जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी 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 जल्दी। अश्लील का होगा श्लील, अश्लील का होगा श्लील। Question number twenty five, question number twenty five में लिखा गया है, इनमें अनुग्रह शब्द का विलोम कौन है? अनुग्रह शब्द का विलोम क्या है जल्दी बताइए। अनुग्रह का क्या है? आग्रह, संग्रह, ग्रहण, विग्रह, क्या है जल्दी से बता दीजिए भैया, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। अनुग्रह मतलब आप लोग देखते होंगे शादी के कार्ड वार्ड में लिखा रहता है अनुग्रह। अनुग्रह मतलब क्या होगा? आगमन करना, बुलाना, निमंत्रण देना, आग्रह करना। और उसका क्या होगा उल्टा? विग्रह। विग्रह मतलब भगा देना, लड्डू उड्डू खाओ, दुआर लिखाओ, निकल लो धीरे से, ठीक, बीड़ी पीते हुए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पाश्चात्य। पाश्चात्य शब्द का विलोम है। छब्बीस के पाश्चात्य शब्द का विलोम है क्या है? पाश्चात्य शब्द का विलोम क्या है जल्दी बताइए भैया। यूपी रेवेन्यू इंस्पेक्टर बनना है तो आपको इस प्रश्न का जवाब देना पड़ेगा, और वो भी सही सही, और वो भी समय के अंदर, तब जा करके आप बन पाएंगे रेवेन्यू इंस्पेक्टर, और नहीं तो भैया नहीं बन पाएंगे। और जानते हैं अभी लेखपाल वगैरह की परीक्षा आ भी रही है, पुलिस की परीक्षा आ रही है, अगर आप सबको एसआई पुलिस बनना है तो आप सब सही सही आंसर दीजिए। तो पाश्चात्य का होगा पौरस्त्य, ठीक है। Question number twenty seven, question number twenty seven क्या कह रहा है भैया जरा देखिए। लिखा है निम्न में, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है? अरे राम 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 राम, नहीं है। अगर होने वाली बात होती तब तो वह मजा आ जाता। तो प्रभावी का अप्रभावी ये तो है, तो ये गलत हो गया। निष्प्रभावी ये भी है, प्रभाव शून्य ये भी है, अप्रयुक्त ओहो यही वाला नहीं है, सत्ताईस का सी।
आगे बढ़ जाइए। बाबूजी जरा धीरे चलो। अट्ठाईसवें क्वेश्चन में लिखा प्रच्छन्न शब्द का विलोम है। प्रच्छन्न शब्द का विलोम क्या है? प्रत्यक्ष, प्रतिपन्न, अप्रतिपन्न, गौण। क्या है? जल्दी से बताइए भैया, जल्दी से बताइए। प्रच्छन्न का क्या होगा? प्रच्छन्न का विलोम क्या होगा? प्रच्छन्न का विलोम होगा प्रतिपन्न। प्रच्छन्न का विलोम क्या होगा? प्रतिपन्न। ठीक है, क्वेश्चन संख्या ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर क्वेश्चन में कहा गया है कथित शब्द का विलोम है। कथित शब्द का विलोम है, कथित, कथित शब्द का विलोम है। तो उनतीस का बताइए दीजिए भैया, कथित शब्द का विलोम है। कथित मतलब कहा गया और कथ्य मतलब कहा गया, अकथ्य मतलब नहीं कहा गया, और यह है कथनीय कहने योग्य और अकथित, इसका क्या होगा? अकथित। ठीक है, आगे देखिए भैया क्वेश्चन नंबर तीस, स्थावर का विलोम। बहुत बार ये परीक्षा में पूछा, कितना बार पूछा गया भाई, पहले प्रश्न में यही रहता है स्थावर का क्या होगा या इसका विलोम दिया रहेगा उसका पूछेगा क्या होगा, तो यही दोनों मिलते हैं। तो स्थावर का क्या होगा जल्दी से आप सब बताइए, जो भी बच्चे परीक्षा दे रहे होंगे उनको पता होगा कि स्थावर कितना महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, तो तीस नंबर क्वेश्चन का जवाब अगर आप देंगे तो स्थावर का क्या होगा? जंगम होगा। स्थावर का क्या होगा? जंगम होगा। ठीक है सर, आगे बढ़िए question number thirty one, question number thirty one देखिए एक घंटे में जितने क्वेश्चन हो पाएंगे उतने कराऊंगा। ठीक भाई, प्रतिकूल का विलोम शब्द है, प्रतिकूल का विलोम शब्द है, प्रतिकूल का विलोम शब्द क्या है? प्रतिकूल का विलोम शब्द क्या होता है? सभी लोग जानना चाहिए, सभी लोगों को आता है। प्रतिकूल का होता है अनुकूल, नवधारा में बहुत बार बताया गया है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन में आए, देखिए भाई स्कंद पुराण में कहा गया है कि जो लोग दोपहरिया में सोते हैं वो लोग बहुत जल्दी मर जाते हैं, उनकी आयु कम हो जाती है, और आप सब लोग ज़्यादा जीना चाहते हैं तो दोपहर में केवल हमारी वीडियोस देखिए, आप सब सोइए ओइए मत, ठीक, और लंबा जिएंगे, लंबी नौकरी करेंगे, ठीक, साठ साल बाद कुछ नहीं मिलने वाला, साधु बन जाना हमारी तरह। अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द है, अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द क्या है? अनिवार्य का विपरीतार्थक क्या है? जैसे आप लोग देखते होंगे कि जब कोई परीक्षा वगैरह देते हैं, आप बीए कर रहे हैं, ग्रेजुएशन, तो उसमें देखिए एक अनिवार्य विषय रहता है पर्यावरण, और बाकी विषय क्या होते हैं आपकी इच्छा पर डिपेंड करते हैं कि आपको जो मन हो वो ले लीजिए, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, भूगोल, जो आपको पढ़ना हो आप ले लीजिए। तो अगर आपसे कोई पूछे अनिवार्य का विपरीत तो आप कहेंगे ऐच्छिक। क्या कहेंगे? ऐच्छिक कहेंगे। तो बत्तीस का विकल्प सही होगा बी वाला।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे अगर आए तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस है हमारा, निरंतर का सही विलोम है। निरंतर का सही विलोम क्या होगा? तैंतीस प्रश्न में निरंतर का सही विलोम क्या है? निरंतर मतलब जो हमेशा चलते रहने वाला हो, और नश्वर का मतलब होता है कि खत्म हो जाने वाला। तो तैंतीस का आपका सही होगा ए। ठीक, चलिए भाई आन दियो। चौंतीस नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा गया है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन में लिखा गया है उक्त शब्द का विलोम है। उक्त शब्द का विलोम क्या है आप सब लोग जानते होंगे। उक्त शब्द कह रहा है तो इसको अनुक्त होना पड़ेगा। उक्त शब्द है अनुक्त होना पड़ेगा। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं भैया सभी बच्चों को? उक्त का क्या होगा? अनुक्त होगा। आगे बढ़िए भैया, पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अमर शब्द का विलोम है। पैंतीस, अमर शब्द का विलोम क्या है? मृतक, मृत्यु, मरण, मर्त्य। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, फिर आ सकता है आपकी परीक्षाओं में, फिर से भी पूछा जा सकता है। तो अमर शब्द का विलोम क्या है? मर्त्य। अमर शब्द का विलोम क्या है? मर्त्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, आविर्भाव शब्द का विलोम है। आविर्भाव शब्द का विलोम क्या है? अनाविर्भाव, विभाव, आविर्भाव या तिरोभाव? जल्दी बताइए। तो आविर्भाव शब्द का विलोम क्या है जल्दी से बता दीजिए आप सब। आविर्भाव शब्द का विलोम होता है तिरोभाव। आविर्भाव शब्द का विलोम होता है तिरोभाव। Question number thirty seven, question number thirty seven लिखा गया उत्कर्ष शब्द का विलोम है। उत्कर्ष शब्द का विलोम है। उत्कर्ष शब्द का विलोम है, जल्दी से बताइए उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या है? विलोम मतलब उल्टा, तो उत्कर्ष का होता है अपकर्ष। उत्कर्ष का क्या होगा मेरे सरकार? अपकर्ष। ठीक, thirty eight, thirty eight number question में देखिए क्या कहा गया है। स्पृश्य का विलोम शब्द है। स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है जल्दी से बताइए। स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है? जल्दी जल्दी करो यार। स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है? अस्पृश्य। स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है? अस्पृश्य। ठीक है, अगला, बहिरंग का विलोम क्या है? बहिरंग का विलोम क्या है? थर्टी नाइन, बहिरंग का विलोम क्या है? बहिरंग का विलोम क्या है जल्दी बताओ बेटा।
बहिरंग का विलोम होगा अंतरंग। बहिरंग का विलोम क्या होगा? अंतरंग होगा। बहिरंग का विलोम है अंतरंग। ठीक, चलिए फोर्टी, चालीस नंबर क्वेश्चन, तिमिर शब्द का विलोम क्या है? तिमिर शब्द का विलोम क्या है? जल्दी से करिए। तिमिर शब्द का विलोम क्या है? तो तिमिर शब्द का विलोम है आलोक। तिमिर का आलोक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं गजब का क्वेश्चन आपके सामने है। गौरव का विलोम शब्द क्या होगा? इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, गौरव का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से बताइए, गौरव का विलोम शब्द क्या होगा? गौरव, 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 जल्दी बताइए, जल्दी। गौरव का विलोम शब्द क्या होगा? गौरव का होगा लाघव। गौरव का क्या होगा? लाघव होगा। चलिए, अज्ञ का विलोम शब्द क्या है? अज्ञ का विलोम शब्द क्या है? बोलिए, अज्ञ का विलोम शब्द क्या है? अज्ञ का होता है विज्ञ। अज्ञ क्या होता है? विज्ञ। क्वेश्चन फोर्टी थ्री, विराट शब्द का विरा, विराट का विलोम शब्द क्या होगा? विरा, विला, विराट का। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपना विराट रूप दिखाया। विराट मतलब बड़ा रूप दिखाया, बृहद रूप दिखाया। तो अब विराट का क्या होगा भैया? अब आप सब बता सकते हैं, क्षुद्र होगा। विराट का क्या होगा? क्षुद्र होगा। 44 क्वेश्चन नंबर 44 लिखा गया साहचर्य का विलोम क्या होगा? साहचर्य का विलोम क्या होगा? ये गणित में नियम भी होता है, साहचर्य, साहचर्य का नियम। ठीक है, जल्दी बताइए भैया। 44 नंबर क्वेश्चन, तो साहचर्य का होगा अलगाव। साहचर्य का होगा अलगाव। क्वेश्चन 45, ईप्सित शब्द का विलोम शब्द है। ईप्सित शब्द का विलोम शब्द है अभीप्सित, अभिसिप्त, अनीप्सित, परीप्सित, सुनीप्सित। क्या होगा 45 का? जल्दी बताइए। ईप्सित का होता है अनिप्सित, ईप्सित का होता है मेरे सरकार अनिप्सित। ठीक, 46 नंबर, श्रेष्ठ का विलोम शब्द क्या है? आज जैसे 29 तारीख को होने वाला था, 29 तारीख को होने वाला था सृष्टि का कुछ उल्टा, लेकिन नहीं हुआ। आप सब बच गए, हम भी बच गए, तभी तो वीडियो बना रहे हैं, नहीं तो आप देखते ना और हम बनाते ना। ठीक है, कितने लोग प्रलय में एकदम मस्त हो के खा पी के अपना सो गए थे कि चलो रातें रात हो सकता है मर जाएं, लेकिन मरे नहीं। तो सृष्टि का क्या होगा भैया? प्रलय। सृष्टि का क्या होगा? प्रलय।
अगला, स्वजाति का विलोम क्या होगा? स्वजाति का विलोम क्या होगा? बोलिए भैया, स्वजाति का विलोम क्या होगा? स्वजाति मतलब एक ही जात में, जैसे पंडित पंडित, ठाकुर ठाकुर, यादव यादव, पाल पाल, है ना, शुक्ला शुक्ला, मिश्रा मिश्रा, ये सब जो होते हैं ये स्वजाति हैं। और विजाति क्या है? विजाति मतलब इंटरकास्ट, है ना, पंडित ठाकुर ठाकुर पंडित, यादव पाल यादव, कुछ भी ऐसे ही जोड़ लीजिए, ठीक है। तो स्वजाति मतलब एक ही जाति का, और इसका विलोम तब आप क्या बनाओगे भैया? कुजाति। क्या बनाओगे? अरे रे रे रे, कुजाति नहीं विजाति, क्या बनाओगे? गलत कर दिया, विजाति। तो सैंतालीस का हो जाएगा आपका डी। तो स्वजाति का विजाति। और आजकल देखते हैं भैया विजाति मैरिज बहुत तेज होती है, विजात विवाह, प्रेम का विवाह है तो प्रेम किसी से हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं प्रेम अंधा होता है। प्रेम क्या होता है? अंधा होता है। 48 नंबर क्वेश्चन, उद्यम का विलोम शब्द है। उद्यम का विलोम शब्द क्या है? 48 में उद्यम का विलोम शब्द क्या है? उद्यम का विलोम शब्द होता है आलस्य, है ना, आलस्य। उद्यम का क्या होता है? आलस्य। जैसे इस समय हम सब लोग आलसी हो गए हैं, खटिया तोड़ रहे हैं केवल भोजन कर करके, कुछ काम धाम नहीं करते, पढ़ाई लिखाई भी नहीं करते, वही वाला। विस्तृत का विलोम शब्द क्या है? उनचास में पूछा गया है विस्तृत का विलोम शब्द क्या है? तो विस्तृत का विलोम शब्द होता है संक्षिप्त। विस्तृत का क्या होता है? संक्षिप्त होता है, ठीक है, विस्तृत का होता है संक्षिप्त। उनचास का बी। अब आइए क्वेश्चन नंबर पचास में। क्वेश्चन नंबर पचास में लिखा गया विस्तार का विलोम शब्द क्या है? पचास में लिखा गया विस्तार का विलोम शब्द क्या है? तो विस्तार मतलब ऐसे फैला हुआ, विस्तार मतलब फैला हुआ, तो इसका क्या होगा? विस्तार का क्या होगा भैया? जल्दी बता दीजिए। संक्षेप होगा। क्या होगा मेरे भैया? संक्षेप होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर इक्यावन, विवाद का विलोम शब्द है क्या है? विवाद का विलोम शब्द क्या है? हाँ हा हा, छींक आ गई मेरी, छींक अच्छी होती है। जो जो लोग तुम लोग सोचे होगे सब सही होगा, गंदा ना सोचा करो। इक्यावन, इक्यावन का क्या होगा? फिफ्टी वन, फिफ्टी वन का क्या होगा? डी, विवाद का निर्विवाद, ठीक। ये सब रामायण महाभारत आप देखा करो, उसमें सब शब्द आते हैं।
कोरोना हो गया भैया मुझे, यही वीडियो बना रहा हूँ, चौदह दिन के बाद मुझे कोरोना ले लेगा, तो आप सब दुआ करिए कोरोना से मैं सही ना हूँ। ठीक है भाई, सर्दी खांसी बुखार गले में दर्द सभी कुछ हो रहा है, सभी लक्षण पूरे हैं, लेकिन अभी मैं चेक नहीं कराया हूँ, नहीं तो उठा ले जाएंगे डॉक्टर लोग। तो आप लोग दुआ कीजिए कि कोरोना से जल्दी मैं मरूँ, ये दुनिया बहुत तकलीफ़ दे रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 52 का अनुकूल का विलोम शब्द है। अनुकूल का विलोम शब्द क्या है, जल्दी बताइए। अभी बताया था अनुकूल का होता है प्रतिकूल, अनुकूल का होता है प्रतिकूल। 53 कृतज्ञ का विलोम शब्द। कृतज्ञ मतलब होता है जो आपके उपकार को माने। जैसे आप पैदल जा रहे हैं, कोई अपने गाड़ी पे बैठा ले तो आप उसके उपकार को मानिए कि आपने मेरी मदद की थी। लेकिन अगर ये हो कि आपको गाड़ी पे बैठाए भी, आपके घर भी छोड़े और कहे कि देखिए मैंने आपको गाड़ी पे बैठा के लाया था या लाई थी, तो आप कहे कब, और मैं तो हमेशा गाड़ी चलता हूँ, मैं कब आपको गाड़ी पे बैठ के, इसे कहते हैं कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न। क्या कहेंगे? कृतघ्न कहेंगे। ऐसे लोगों को कृतघ्न कहा जाता है जो आपके किए गए उपकार को न माने। हाँ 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 अगला प्रश्न, सहोदर का विलोम है। सहोदर मतलब होता है सह उदर, सह उदर यश सह सहोदरः। तो सह उदर मतलब होता है एक ही पेट से पैदा हुए लोग। तो सहोदर का क्या होगा जल्दी से बताइए। अधर, अधर मतलब ओठ होता है, होंठ, है ना। अधर सुधारस मुरली राजे, तो अधर मतलब होता है होंठ, है ना। चौमन का आपका अधर का, सहोदर का होगा अधर, उल्टा हो गया, नहीं गलत बात है। सहोदर मतलब होता है एक ही उदर से, तो इसका उल्टा होगा कि किसी और उदर से। तो सहोदर का आपको अगर बनाएंगे तो सहोदर का क्या बनेगा जल्दी से आप लोग बताइए। सहोदर का होगा अन्य उदर, अन्य उदर मतलब अन्य उदर, अन्य मतलब अन्य, पेट मतलब पेट, तो दूसरे पेट से, तो एक ही पेट से पैदा हुए को हम लोग सहोदर कहते हैं या सगा कहते हैं। अन्य उदर मतलब पराया। पचपन, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म गलत है? निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म गलत है? अब कौन सा विलोम शब्द युग्म गलत है उसे आइए हम लोग देखते हैं। इष्ट का अनिष्ट, इष्ट का अनिष्ट सही है जी। छली का निश्चल, आहा एकदम सही है जी, कोई बात नहीं।
सानुनासिक का निरानुनासिक, आहा ये भी सही है जी। अब तो बचा क्या? उत्कर्ष का निकर्ष, यही वाला विकल्प क्या है? गलत युग्म है। ठीक, चलिए पचपन, पचपन का क्या है? उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या है? अब ये सब आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जल्दी से आप लोग कमेंट करिए। उत्कर्ष का विलोम क्या होगा, जल्दी बताओ यार, जल्दी। उत्कर्ष का क्या होगा? उत्कर्ष का, उत्कर्ष का अपकर्ष, उत्कर्ष का क्या होगा? अपकर्ष। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सत्तावन, मधुर, मधुर शब्द, मधुर का विलोम क्या है? मधुर, मधुर मतलब मीठा, मीठा का क्या होगा? कड़वा, तो मधुर का होगा कटु। ठीक है, कटु। सत्तावन का हो गया आपका कौन सा? डी। आगे बढ़े भैया अट्ठावन नंबर क्वेश्चन में। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन क्या कहा गया देखिए जरा। निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है। कौन सा शुद्ध नहीं है वही देखते हैं। आयात का निर्यात बिल्कुल सही है, पाप पुण्य एकदम सही है, है ना। अब इसी बी या सी या डी में से कोई एक होगा। अब आप जो कहेंगे मैं मान लूंगा। बुद्ध बद्ध का मुक्त एकदम सही है, तो बचा क्या? नूतन का सनातन। ठीक, नूतन मतलब नया होता है, सनातन मतलब जो धर्म ग्रंथ हो, हो जो हमेशा से चले आ रहे हैं। उनसठ, क्वेश्चन नंबर उनसठ, निंदा का विलोम शब्द है। निंदा का विलोम शब्द है, निंदा का विलोम क्या है? स्तुति, संस्तुति, संवेदना, स्तवन। उनसठ का क्या सही है जल्दी से बताइए। तो निंदा करने का होता है स्तुति करना, निंदा का क्या होता है? स्तुति करना। ठीक, question number sixty, question number sixty, Shri Ganesh का विलोम क्या होता है? श्री गणेश का विलोम क्या होता है? बहुत सही है। श्री गणेश का विलोम क्या होगा जल्दी बताइए। श्री गणेश मतलब शुरुआत करना, तो समाप्ति इसका होगा, समापन भी हो सकता है, अंत भी हो सकता है, अर्थ तो नहीं हो सकता, तो ये तो हो सकते हैं, लेकिन इनमें से ये संस्कृत है तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये तीसरी होगा, साठ का बी होगा। ठीक है जी। अरे बोलो ना, बोल नहीं रहे हैं आप सब। गौरव का विलोम शब्द क्या है? अभी बताया था गौरव का विलोम क्या होगा, अब तो आप सबको याद होगा, जल्दी से बता दो गौरव का क्या होगा यार? लाघव। गौरव का क्या होगा? लाघव। चलो भैया आन दो क्वेश्चन नंबर बासठ। अनभिज्ञ का क्या होगा ये भी बता चुका हूं आपको, फिर से पूछा गया है, यूपीएनटी में पूछा गया है। बासठ में जल्दी बताओ, अनभिज्ञ का होगा अभिज्ञ। ठीक है, तिरसठ में आओ, सिक्सटी थ्री में, सिक्सटी थ्री में क्या कह रहा है जरा देखो। निम्नलिखित में से एक निर्भीक का विलोम नहीं है, एक निर्भीक का विलोम नहीं है। निर्भीक का विलोम क्या होगा वही आपको देखना है, जल्दी से बताइए निर्भीक का क्या होगा।
निर्भीक का होगा साहसी। ठीक है, 63 का आपका सही हो गया क्या? ए वाला। अब आइए क्वेश्चन नंबर 64, रुग्ण का विलोम शब्द है। रुग्ण का विलोम शब्द क्या है? रुग्ण का विलोम शब्द क्या है? रुग्ण मतलब होता है रोगी, तो रुग्ण का विलोम शब्द होगा स्वस्थ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 65, विपत का विलोम शब्द क्या है? विपत का विलोम शब्द क्या है? 65 में विपत का विलोम शब्द क्या है? तो विपत का होगा संपत। क्या होगा? संपत। 66, वादी का विलोम शब्द है। वादी का विलोम शब्द है, बोलिए वादी का विलोम शब्द क्या है? वादी का विलोम शब्द क्या होगा? बोले बोलो भैया जल्दी। वादी का होता है प्रतिवादी। क्या होता है? वादी का होता है प्रतिवादी। क्वेश्चन 67, उद्धत का सही विपरीतार्थक शब्द चुनिए। उद्धत का सही विपरीतार्थक शब्द क्या है? उद्धत का सही विपरीतार्थक शब्द क्या है? जल्दी बताइए। मैं थोड़ी देर रुक रहा हूं ताकि आप सब बताइए कुछ, आप सब किया करिए, नहीं तो मुझे क्या, मैं जल्दी जल्दी बताता चला जाऊंगा। ठीक है, उद्धत का होता है विनीत। उद्धत का होता है विनीत। 68, प्रवृत्ति का विलोम शब्द क्या है? प्रवृत्ति का विलोम शब्द क्या है? प्रवृत्ति का विलोम शब्द होता है निवृत्ति। प्रवृत्ति का क्या होता है? निवृत्ति। 69 नंबर क्वेश्चन में आइए, 69 नंबर क्वेश्चन में आइए जल्दी से। 69 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है चपल का विलोम शब्द है। चपल का विलोम शब्द है, तो चपल का विलोम क्या होगा भैया? 69 का चपल का क्या होगा? चपल का होगा गंभीर। चपल का होता है गंभीर। ठीक है, चपल का क्या होगा? गंभीर। आगे 70 नंबर क्वेश्चन में आइए। 70 में लिखा कर्कश का विलोम शब्द नीचे दिए गए विकल्पों में से चुने। कर्कश का उल्टा क्या होगा? तो आप कहेंगे मधुर। कर्कश का क्या होगा? मधुर। ठीक है, 71 देखिए, 71 अभी बताया था अंतरंग का विलोम शब्द क्या होगा? अंतरंग का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी बताइए, देखिए कितने बच्चों को याद है। अंतरंग का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से बताइए, देखें कितने बच्चों को आ रहा है।
अंतरंग का क्या होता है? बहुरंग की बहिरंग, ए की बी, जल्दी बताओ। अच्छा ये तो नहीं होगा, ये तो नहीं होगा, चलो दो काट देता हूं। बताओ ए की बी, अंतरंग का होगा बहिरंग। बहत्तर नंबर क्वेश्चन, कृतज्ञ का विलोम क्या होगा? हर क्वेश्चन का आप लोग स्क्रीनशॉट लिए जाया करो, ठीक है। कृतज्ञ का क्या होगा? अभी बताया था, कृतज्ञ का होगा कृतघ्न। जो चीज मैं बताया हूं उसे मैं जल्दी करूंगा। प्राचीन का क्या होगा ये जल्दी बताइए, ये भी बहुत पूछा जाता है। प्राचीन का क्या होगा? तिहत्तर, प्राचीन का विलोम क्या होगा? प्राचीन का होता है अर्वाचीन, प्राचीन का होता है अर्वाचीन। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन में लिखा गया महात्मा शब्द का सही विलोम है। महात्मा शब्द का सही विलोम है क्या है? चौहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए, महात्मा शब्द का सही विलोम क्या है? दुरात्मा। महाआत्मा का होता है दुरात्मा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, जल्दी जल्दी बोलिए भैया। स्थावर का क्या होगा? मैंने कहा था बहुत बार पूछता है। स्थावर का क्या होगा? स्थावर का होगा जंगम। स्थावर का क्या होगा? जंगम, ठीक है। सेवेंटी सिक्स, तिमिर का शुद्ध विलोम क्या है? बताया था आपको, तिमिर का क्या होगा? आलोक। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, आमिष का विलोम है। अब इसे थोड़ा सा मैं रोकूंगा। आमिष का विलोम है, जल्दी से बताइए। आमिष का विलोम है क्या है? आमिष का, तो आमिष का होता है निरामिष। आमिष का होता है निरामिष। विकल्प सही होगा बी वाला। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन, ह्रास का विलोम शब्द है विहास, आहास, रुदन, निहास। ह्रास का विलोम शब्द है क्या है? जल्दी से देखिए। विहास, आहास, निहास या रुदन। हास का क्या होगा? हास स्थायी भाव भी होता है हास्य रस का, है ना। चलिए, हास का क्या होगा? विहास। हास का क्या होगा? विहास। सेवेंटी एट का क्या सही हो गया आपका? ए। सेवेंटी नाइन, उद्धत का विलोम शब्द है। उद्धत का विलोम शब्द क्या है? सेवेंटी नाइन का जल्दी से बताइए। उद्धत का विलोम शब्द है, उद्धत का विलोम शब्द क्या है? विनीत। कराया हूं अभी पीछे कराया था। एट्टी क्वेश्चन, अस्सी नंबर क्वेश्चन, परुष शब्द का विलोम क्या है? ये एक्चुअली पौरुष होना चाहिए, पौरुष, ठीक है। तो क्या होगा? परुष का क्या होगा भैया? कोमल। परुष का क्या होगा? कोमल होगा।
परुष का क्या होगा? कोमल होगा। ठीक है, तो आज की Practice Set 80 क्वेश्चन हो गए हैं, आज यहीं तक रखूंगा। आप सब इसे देखते रहें, शेयर लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करवाते रहें, अधिक से अधिक लोगों को जोड़ते रहें। और उसके बाद मिलते हैं आपसे 80 नंबर क्वेश्चन के बाद 81 नंबर से लेकर के 168 नंबर क्वेश्चन तक कल। ठीक है, तो देखना ना भूलें, आप लोग इसी टाइम पे आ जाया करिए। देखिए मैं अगर नोटिफिकेशन मैं ना भेज पाऊँ तो आप लोग याद रखा करिए सवा बारह बजे तो आना ही आना है। सवा बारह बजे मतलब बारह बज के पंद्रह मिनट पर तो आना ही आना है। अगर कोई बात होगी तो मैं भले बता दूंगा, तो बारह पंद्रह पर तो आपको आना ही आना है हर दिन। ठीक है, और आप उस टाइम पे चैनल अगर आप लोग सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करने के बाद इस घंटे पर जाएं और ऑल वाला बटन दबा देंगे तो ये घंटा ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। और अगर ये घंटा ऐसे हो जाएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आएंगे। ठीक है, 30 मिनट पहले मैं नोटिफिकेशन जारी करता हूँ, तो 30 मिनट पहले आपके पास आ जाया करे तो आप रिमाइंडर लगा दिया करो। तो जैसे ही रिमाइंडर आप लगाए रखोगे तो जैसे ही टाइम होगा तो तुरंत आपके पास वो यूट्यूब से मैसेज आ जाएगा, नेट चालू रखना तो आपको तुरंत मिल जाएगा, आप लोग तुरंत देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं आज की क्लास यहीं तक समाप्त करेंगे, मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए, दूरी बनाए रखें और सुरक्षित रहें, परिवार में सबको सुरक्षित रखें, यही हमारा आपका उद्देश्य है। चलिए आज यहीं तक लेते हैं विदा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।